सैंपल क्वेश्चन आंसर के एक और वीडियो में आप सभी IGNOU स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा सब्जेक्ट कोड है IBO 2, सब्जेक्ट नेम है आपका अंतर्राष्ट्रीय विपणन प्रबंध। IGNOU से जो स्टूडेंट एमकॉम कोर्स कर रहे हो और फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो, उनका ये सब्जेक्ट कोड है। आपको बता दें IBO की कंप्लीट प्लेलिस्ट हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में ही रेडी की जा चुकी है, जिसको आप हमारे चैनल पे जाके या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। इसे आप sample question answer PDF, guess paper या एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर पीडीएफ के रूप में समझ सकते हैं। यहाँ पे इस पीडीएफ के बारे में आपको कुछ डिटेल दे दे तो इस पीडीएफ में आपको तीन सेट सॉल्व पेपर दिया जा रहा है। इस तीन सेट सॉल्व पेपर में आपको थर्टी क्वेश्चंस विद आंसर लगभग देखने को मिलेगा और इतना कंटेंट लास्ट टाइम स्टडी के तौर पे काफ़ी यूजफुल हो सकता है, खासतौर से उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके पास कोई भी स्टडी मटेरियल अवेलेबल ना हो, आपको IGNOU की तरफ से बुक्स नहीं मिली हो, मार्केट से भी आपने बुक परचेज नहीं की है और आपके पास केवल दो या तीन दिन बचे हैं एग्जाम के लिए, तो आप इसे लास्ट टाइम के तौर पे यूज़ कर पाएंगे। तो एक एक करके क्वेश्चंस और उनके आंसर्स को हम देखते हुए चलेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपसे संक्षिप्त टिप्पणी के बारे में पूछा जा सकता है, जहां पे आपको कुछ ऑप्शन दिए जाएंगे, जैसे कि पिगी बैंकिंग के बारे में, तो पिगी बैंकिंग पे आपको एक शॉर्ट नोट्स लिखना होगा। दूसरा हो सकता है आपका विक्रिय प्रपर-, विक्रिय प्रवर्तन उपकरण। तो इस प्रकार से आपको यहाँ चार ऑप्शन दिए जाएंगे, आपको इनके शॉर्ट नोट्स लिखने होंगे। तो इसको आप चाहें तो इन क्वेश्चंस को नोट भी कर सकते हैं और अगर पीडीएफ के रूप में परचेज करना चाहें तो दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप पे मैसेज करके इस पीडीएफ को ही आप कंप्लीटली परचेज कर पाएंगे। सेकंड क्वेश्चन आपका हो सकता है निम्नलिखित में अंतर बताने के लिए, यहाँ पे आपको लाइसेंस देना तथा मताधिकार दोनों में अंतर बताना है, ठीक है। इसका अलग अगला हो सकता है प्राथमिक डेटा तथा द्वितीय डेटा। तीसरा हो सकता है आपका पारिवारिक बॉन्ड एवं व्यक्तिगत बॉन्ड। तो इनके बीच में आपको शॉर्ट शॉर्ट में ही अंतर बताना होगा कि दोनों का अर्थ क्या है और क्या इनमें डिफरेंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हो सकता है आपका, इसमें डिफरेंट क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं भाग ए बी सी डी करके। तो पहला क्वेश्चन हो सकता है इसमें आपका, एक व्यावसायिक फर्म के अंतर्राष्ट्रीय होने के कारणों का विवेचन कीजिए। तो एक व्यावसायिक फर्म अंतर्राष्ट्रीय किस प्रकार से होती है उसके बारे में आप बताएंगे। आप अगर इस पीडीएफ को परचेज नहीं भी करना चाहते तो इन क्वेश्चंस को नोट कर लीजिए, आपके पास जो भी स्टडी मटेरियल अवेलेबल है उसकी सहायता से इन क्वेश्चंस को प्रिपेयर कर सकते हैं। क्वेश्चन फोर हो सकता है आपका, विदेश में विपणन संक्रियाओं को नियंत्रित करने की प्रक्रियाओं का क्रम का संक्षिप्त विवेचन कीजिए। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर फोर था। क्वेश्चन फाइव हो सकता है आपका, अंतर्राष्ट्रीय उत्पाद जीवन चक्र के विभिन्न चरणों की व्याख्या कीजिए। देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट ये क्वेश्चन करते हैं कि इस पीडीएफ से एग्जाम में कितने परसेंट आने के चांसेस होते हैं, तो उन सभी स्टूडेंट्स को मैं बताना चाहूँगा, देखिए IGNOU का आपका सिलेबस बहुत अधिक ब्रॉड है और तीन सेट सॉल्व पेपर में सभी को कवर कर पाना पॉसिबल नहीं है, इसलिए ये क्वेश्चन तो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही प्रिपेयर किए गए हैं, लेकिन कितने परसेंट इसमें से एग्जाम में आएंगे ये कह पाना मुश्किल है। तो आप इसको यूज़ करें अपने एग्ज़ाम की स्टडी के लिए। इसके साथ साथ आप बुक से भी कुछ चैप्टर्स को ज़रूर कवर करें ताकि आपके अच्छे अंक एग्ज़ाम में आ सके। क्वेश्चन सिक्स में देखिए आपको पूछा जा सकता है पैकेजिंग के कार्यों एवं महत्व का वर्णन कीजिए। इसमें सेकंड पार्ट हो सकता है इसका, अंतर्राष्ट्रीय विपणन में पैकेजिंग व लेबलिंग के सैद्धांतिक विशेष बातें क्या है इसके बारे में। क्वेश्चन सेवन हो सकता है आपका, अंतर्राष्ट्रीय विपणन प्रक्रिया में विज्ञापन की भूमिका का विवेचन कीजिए। तो विज्ञापन किस प्रकार से यूजफुल होता है इसके बारे में आप बताएंगे। तो ये आपका सेट वन समाप्त होता है। इसी प्रकार से सेट टू और सेट थ्री भी इसी पीडीएफ में इंक्लूडेड है, तो आप इसे ध्यानपूर्वक देख लें। इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.